miui 14 आज के डेट में यानी वन दिसंबर को लॉन्च होने वाला था, बट जैंग जिमिन के डेट के बाद जितने भी अभी लॉन्च इवेंट है सभी पोस्टपोन्ड कर दिए गए हैं, चाहे वो Xiaomi का हो या फिर कोई अदर ब्रांड का ही क्यों ना हो। चाइना वाले जितने भी स्मार्टफोन के लॉन्च इवेंट है सारे है जो पोस्टपोन्ड हो चुके हैं। लेकिन miui 14 जब आज का लॉन्च डे था तो इसके जो अपडेट थे, जो इसके changelog थे ना, वो लीक हो चुके हैं, जो कि आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ करने वाला हूँ शेयर, जिससे आपको एक आइडिया लगेगा कि जो miui 14 हमें देखने को मिलेगा ना, उसमें क्या कुछ चीज़ें जो नई यहाँ पे हो सकती है। अगर आप यहाँ पे मी कम्युनिटी के ऊपर जाते हो जो कि चाइना वाला है, तो यहाँ पे भी कई सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिलेंगे, लेकिन आपको गूगल ट्रांसलेशन का बार बार यूज करना पड़ेगा सारी चीज़ें रीड करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे भी बहुत सारी चीज़ें जो शेयर की गई है changelog से रिलेटेड और Features से रिलेटेड। लेकिन don't worry, आज की इस वीडियो में मैं आपको कई सारी चीज़ें जो यहाँ पे बताऊँगा जो कि आपको पसंद आएगी। लेकिन अगर उसका कोई वीडियो प्रीव्यू होता तो ज़्यादा मज़ा आता देखने में, लेकिन यहाँ पे अभी सिर्फ और सिर्फ आपको भाई changelog से ही काम चलाना पड़ेगा, क्योंकि नया जो डेट होगा लॉन्च इवेंट का वो अभी तक सामने निकल के नहीं आया है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि miui 14 में हमें क्या कुछ किस तरीके से देखने को मिल सकता है। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो Subscribe करिएगा, और जब तक miui 14 launch नहीं होते जितने भी लीक्स या इन्फॉर्मेशन आते हैं मैं शेयर करता रहूँगा ताकि आपको पता चलता रहे। जितने भी changelog वगैरह है ना, इन्हें ट्रांसलेट करके यहाँ पे Xiaomi UI ने जो शेयर किया है, जहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को जो मिल जाती है, जो कि यहाँ पे पूरा का पूरा है जो डिटेल मेंशन किया गया है। लेकिन कुछ कुछ ऐसी चीज़ें भी यहाँ पे लिखी गई है ना, जो कि जब तक आप आंखों से ना देखो आपको पता ही नहीं चला कि ये किस बारे में है जो कहा जा रहा है, कुछ ऐसा ही है, क्योंकि सब कुछ नया यहाँ पे टाइप पे होने वाला है, तो जब तक आप देखोगे समझ में नहीं आएगा। लेकिन ओवरऑल मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें जो आपको बताना चाहूँगा जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि हाईलाइट के ऊपर है, बेसिक के ऊपर है और यहाँ पे पर्सनलाइज के ऊपर है। आपको याद होगा miui 13 के लॉन्च इवेंट में कि यहाँ पे जो मेमोरी है वो थोड़ा और कम यूज करेगा, जिससे आपको जो परफॉर्मेंस थोड़ा और बेटर मिलेगा। सेम चीज़ें यहाँ पे दोबारा की गई है और यहाँ पे 32% और बेटर होने वाला है miui 13 के कंपैरिजन में, जिसकी वजह से आपका जो यहाँ पे मेमोरी शिफ्टिंग है जो थोड़ा और बेटर हो जाएगा और आपके जो ऐप्स है वो अच्छे तरीके से परफॉर्म करेंगे। यहाँ तक कि जब आप पावर सेविंग मोड यूज करोगे ना, तब भी आपका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहेगा, चाहे वो सिस्टम डिफॉल्ट एप्लीकेशन हो या फिर आपके कोई थर्ड पार्टी आप अलग से डालते हो उसके ऊपर भी। तो यहाँ पे पावर सेविंग और साथ साथ ऐप्स रिस्पॉन्स और ऐप्स के यूटिलिटी के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया गया है ताकि आपको एक अच्छा सा परफॉर्मेंस देखने को मिले। साथ साथ miui जो है ना उसे और कॉम्प्रेस किया गया है, लाइटर किया गया है, ताकि आपको एक अच्छा सा यूजर एक्सपीरियंस देखने को मिले। और हम लोग काफ़ी टाइम से चाह रहे थे कि भाई miui जो इतना हैवी है उसे थोड़ा लाइटर किया जाए ताकि वो और स्मूथ हो सके। भाई बोलने में थोड़ा बहुत गड़बड़ हो सकता है क्योंकि भाई सर्दी जुकाम होया हुआ है, गला खराब होया हुआ है, तो थोड़ा सा एडजस्ट जरूर कर लेना। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे अटेंशन टू डिटेल वगैरह किया गया, रिफाइन किया गया, जो कि पर्सनलाइजेशन से रिलेटेड होगा, यानी जो आपको चाइना रोम के अंदर इस तरीके से ये पर्सनलाइजेशन देखने को मिल जाता है ना, इसमें थोड़ा सा और इंप्रूवमेंट है जो किया जा सकता है। बट ये अभी स्टिल ग्लोबल यूजर्स को मिला नहीं था, तो देखते हैं कि आने वाले टाइम में ग्लोबल को मिलता है या नहीं, क्योंकि अभी मैं इस डिवाइस के अंदर चाइना का ही रोम में जो डाल रखा हूँ, जिसका मैंने आपको वीडियो दिया था कि कैसे आप miui 13 के बीटा प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हो और करना चाहिए या नहीं। आपने नहीं चेक किया तो चेक जरूर कर लेना। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है more than thirty scenes now support end to end privacy protection. यानी भाई आपको पता है कि फ़ोन में हम कई सारी चीज़ें प्राइवेसी वाली चीज़ें रखते हैं, लेकिन इससे पहले जितने भी प्राइवेसी वाली चीज़ें आप रखते थे स्टोर करके, वो सारे ऑनलाइन स्टोर होते थे, क्लाउड बेसिस पे होते थे, जिसे कोई भी हैक करके एक्सेस कर सकता था आसानी से। लेकिन यहाँ पे इसके ऊपर थोड़ा और ध्यान दिया गया है ताकि जब भी आप प्राइवेसी वाले कोई चीज़ें शेयर करो या सेव करो तो वो आपके फ़ोन के लोकल स्टोरेज में रहे, क्लाउड पे ना जाए, जिससे आपका प्राइवेसी थोड़ा सा इंप्रूव होगा। तो यहाँ पे कई सारी चीज़ों का इंप्रूव किया गया है ताकि वो लोकल है जो यहाँ पे स्टोर हो सके और आपकी सिक्योरिटी थोड़ी सी और बेटर हो सके। साथ ही साथ यहाँ पे आप देखोगे कि मी स्मार्ट हब में जो सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट है जो किया गया है, जो कि मच फास्टर होने वाला है। जैसे कि आपके पास कोई स्मार्ट डिवाइस है, जैसे Xiaomi के कई सारे टीवी हो गया, लैपटॉप हो गया, फ़ोन हो गया, और यहाँ पे जो स्मार्ट हब है जिसे आप कनेक्ट कर पाते हो सभी चीज़ों में, तो ये कनेक्टिंग जो स्पीड है थोड़ा सा और बेटर हो जाएगा। और अगर आप बोलो तो हेडफोन वगैरह यूज कर रहे हो ना, तो एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में स्विच करने में और भी काफ़ी ज़्यादा आसानी होने वाली है। यानी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट लाया जाएगा मी स्मार्ट हब के अंदर। जैसे कि एप्पल का इकोसिस्टम है ना, सेम उसी तरीके से ये इकोसिस्टम के ऊपर काम कर रहे हैं ताकि इन्हें सभी प्रोडक्ट में कनेक्ट होने में दिक्कत ना हो और आसानी से यूज करने में आपको और ज़्यादा आसानी हो सके। बोलने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ हो रही है यार, माफ़ी चाहूँगा। यहाँ पे फैमिली सर्विस में यहाँ पे एक और चीज़ यहाँ पे मेंशन की गई है कि जैसे कि आप भाई अपने फैमिली में सभी को यही Xiaomi का फ़ोन दे रखे हो और कुछ चीज़ें हैं जो कि आप सभी के साथ शेयर करना चाहते हो, तो आपको बार बार एक इधर से उधर करना पड़ता है शेयरिंग के लिए। लेकिन यहाँ पे miui 14 के तरीके से और ज़्यादा बेटर कर दिया जाएगा ताकि आप फैमिली जो आप कलेक्शन बना रखे हो अपने फ़ोन के अंदर एक कैटेगरी, उसमें सारी चीज़ों को आसानी से शेयर कर सको और एक मेंबर से दूसरे मेंबर के पास आसानी से पहुँच सके। ये काफ़ी अच्छा चीज़ है यहाँ पे इंप्रूव किया गया है, जो कि भाई कब आएगा और कैसा होगा और किस तरीके से ये काम करेगा, जब तक miui 14 डल नहीं जाता फ़ोन में ना, जब तक तो भाई एक्सप्लेन करना मुश्किल है। लेकिन हाँ, ये चीज़ें जो ऐड की गई ना मी स्मार्ट हब का, यहाँ पे भाई लोकल स्टोरेज वगैरह का, फैमिली शेयरिंग वाला जो कि इंपॉर्टेंट फाइल्स वगैरह होगा, ये काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं और किस तरीके से काम करेगी ये तो देखने के बाद ही भाई ज़्यादा मज़ा आएगा और समझ में भी आएगा। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बेसिक एक्सपीरियंस, जिसमें दिखाया जा रहा है कि आपका जो सिस्टम का आर्किटेक्चर है वो उसे और इम्प्रूव किया जाएगा और यहाँ पे बूस्ट मिलेगा इसके परफॉर्मेंस में। जब आपका फ़ोन पावर सेविंग मोड में रहेगा ना तभी अच्छे से काम करेंगे, चाहे आपके डिफॉल्ट एप्लीकेशन हो सिस्टम के कोर वाले या फिर थर्ड पार्टी हो, तो इसमें भी इंप्रूवमेंट है जो आएगा। साथ साथ MIUI है जो लेस मेमोरी को यूज करेगा, जिसकी वजह से आपको है जो एक एप्लीकेशन से दूसरे एप्लीकेशन में शिफ्ट करने में दिक्कत नहीं होगा और मल्टीटास्किंग बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे भाई स्टेबलाइज किया जाएगा फ्रेमिंग वगैरह को, ताकि आप अगर गेमिंग करते हो ना तो वहाँ पर आपको जो स्टेबिलिटी है गेमिंग के अंदर और ज़्यादा बेटर मिल सके और आप काफ़ी अच्छे तरीके से जो गेमिंग कर सको, जो कि आपको पहले ऐसा फील नहीं हुआ होगा MIUI के ऊपर, वो और यहाँ पे इंप्रूव होने वाला है फ्रेमिंग से रिलेटेड। नजर आता है हमारा पर्सनलाइज, जो कि भाई इंडिया में अभी तक तो दिया नहीं गया, नहीं ग्लोबल में, लेकिन चाइना में है। तो देखते हैं miui 14 के साथ मिलता है या फिर नहीं। लेकिन इसमें जो है कि आपको नया विजेट अलाउ करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से कंबाइंड रहेगा, जस्ट लाइक आईफोन टाइप का कई सारी चीज़ आप ऐड कर पाओगे, जो कि अभी फिलहाल वन UI ने भी ऐड किया है कि एक विजेट के अंदर आप कई सारे विजेट को ऐड कर सकते हो, शायद उसी तरीके से ये होने वाला है।
साथ ही साथ यहाँ पे आपको और भी ज़्यादा नए लुक देखने को मिलेंगे। और मैंने रिसेंटली कई सारे मॉडर्न रोम के अंदर आपको दिखाया है कि miui 14 वाला विजेट ऐड हो चुका है, जहाँ पे सर्च का और यहाँ पे रिकमेंडेशन का दो ऑप्शन देखने को मिलता है। सेम उसी तरीके से यहाँ पे चीज़ें है जो मेंशन की गई है। साथ साथ यहाँ पे डिटेल्स के ऊपर थोड़ा सा और यहाँ पे ध्यान दिया गया है, जो कि मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि ये रियलमी जैसे ही आपका होने वाला है। जैसे कि हम यहाँ पे आते हैं, आइकन पे जाते हैं, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जिसे आप थोड़ा सा और इंप्रूव कर पाओगे। जैसे यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, इस फोल्डर के अंदर आपको हल्का सा चेंज देखने को मिलेगा और आइकन में हल्का फुल्का, तो ये थोड़ा सा और रिफाइन करता है, थोड़ा सा थ्री डी इफेक्ट डालता है, थोड़ा सा और बेटर लुक में है जो चेंज कर देता है। तो सेम इसी तरीके से शायद I think MIUI के अंदर आपका होने वाला है, जिससे आपके जो लुक है ना वो थोड़े से और बेटर होंगे और आपको काफ़ी अच्छा खासा जो यहाँ पे फील होने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे सुपर आइकन वगैरह का ऑप्शन दिया गया है, यानी वही सारी चीज़ें जो कि आप आइकन के अंदर मॉडिफिकेशन कर सकते हो, जिससे आपका जो होम स्क्रीन का जो पर्सनलाइजेशन है ना वो थोड़ा और बेटर हो सके। साथ साथ home screen folder will be highlight, जैसे कि अभी रियलमी के अंदर आपको देखने को मिलता है, यानी कलर ओएस के अंदर। जैसे कि मैंने फोल्डर को यहाँ पे थोड़ा बड़ा कर रखा है, अब मैं यहीं से किसी भी एप्लीकेशन को एक्सेस कर सकता हूँ, मुझे फोल्डर ओपन करने की जरूरत नहीं है। और इस फोल्डर में अगर मैं लॉन्ग प्रेस करूँ तो इसे श्रिंक करने का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि नॉर्मली आप यूज करते हो। अब यहाँ पे ऐप्स ओपन नहीं होगा, डायरेक्ट फोल्डर ओपन होगा, उसके बाद एप्लीकेशन ओपन होगा। तो I think ये वाला फीचर्स मेरे ख्याल से miui 14 के अंदर आने वाला है, शायद उसी के बारे में ये जिक्र किया जा रहा है, बट ये जब तक आता नहीं जब तक भाई कंफर्म नहीं होगा। तो यही सारे थे बेसिक अपडेट के Changelog वगैरह जो कि आपको miui 14 में देखने को मिलेंगे। बाकी अदर चीज़ों को आप डिटेल में रीड करना चाहते हो तो बाकी चीज़ें आप इनके साइट पे जाकर रीड कर सकते हो, जो कि प्राइवेसी प्रोटेक्शन से रिलेटेड है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि कई सारी चीज़ें आप लोकल स्टोर कर पाओगे, वो ऑनलाइन जाएंगे नहीं, तो भाई आपका प्राइवेसी खतरे में नहीं जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कनेक्शन से रिलेटेड आपका इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, जो कि मी स्मार्ट हब से रिलेटेड होगा कि कई सारी चीज़ें एक जगह से दूसरे का ट्रांसफर कर सकते हो, कनेक्टिंग में आपको दिक्कत नहीं आएगा, जस्ट लाइक भाई इको सिस्टम टाइप का वही चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई है। उसके बाद ये फैमिली सर्विस वगैरह, जैसे कि मैंने बताया कि कई सारी चीज़ें आपको लगता है हार्ट रेट, ब्लड मॉनिटर वगैरह, कई सारी चीज़ें आप अपने फ़ोन से किसी और फ़ोन में डालना चाहते हो और सारे Xiaomi के ही फ़ोन रहेंगे, तो आपको miui 14 के बाद कनेक्टिंग और शेयरिंग में और ज़्यादा आसानी होगी, ताकि आप अपना इन्फॉर्मेशन किसी और के साथ, फैमिली मेम्बर के साथ भाई शेयर कर सकते हो या फिर उनसे ले सकते हो, ताकि आप सभी पे ध्यान रख सको, नज़र रख सको हेल्थ से रिलेटेड और बाकी अदर चीज़ों से रिलेटेड। तो वही सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फैमिली सर्विस में है जो देखने को मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पे आपको ए आई वॉइस असिस्टेंट से रिलेटेड दिया गया है डिटेल, जो कि भाई सिर्फ और सिर्फ चाइना यूजर्स के लिए होने वाला है, तो हमारे काम में नहीं आएगा, बट आप चाहो तो रीड कर सकते हो। बाकी और भी Features यहाँ पे इंप्रूवमेंट है जो होंगे। तो ये सारे जो Changelog है ना, ये सिर्फ और सिर्फ लीक Changelog है, इसमें और भी चीज़ें ऐड होने वाली है, क्योंकि अभी थोड़ा बहुत ही बाहर निकल के आया है, पूरा तो Changelog नहीं आया, लेकिन देखते हैं कि किस तरीके से हमें miui 14 है वो देखने को मिलेगा। एक दो चीज़ें और आप इनके अगर मी कम्युनिटी के ऊपर जाते हो चाइना वाले पे, तो पता चलता है कि अब आप यहाँ पे और भी ज़्यादा सिस्टम ऐप्स को है जो अनइंस्टॉल कर पाओगे और आपका जो फ़ोन काफ़ी और ज़्यादा क्लीन हो जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हो 23% और यूजेज होने वाला है आपका miui 14, जबकि miui 13 थोड़ा ज़्यादा था। तो यहाँ पे मैं कुछ आपको फोटो दिखाता हूँ और समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों का ग्राफ किस तरीके से डिफरेंट देखने को मिल रहा है। miui 13 में ऊपर का काफ़ी कम था और यहाँ पे इसे थोड़ा ज़्यादा बढ़ाया गया है ताकि आपका एप्लीकेशन काफ़ी अच्छे तरीके से परफॉर्म वगैरह जो कर सके।
और यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि सिस्टम के कई सारे एप्लीकेशन जो टिक हुए हुए हैं उन्हें आप अनइंस्टॉल कर पाओगे कुछ ही एप्लीकेशन को छोड़ के। जैसे कि आप यहाँ पे देखो कि कैमरा हमारा हो गया, यहाँ पे आई थिंक मी स्टोर है, मैसेजिंग है, Mi browser, setting, call, contact और फाइल मैनेजर। इसे छोड़ के बाकी जितने भी सिस्टम के एप्लीकेशन है ना उन्हें आप यहाँ पे अनइंस्टॉल कर पाओगे और भी ज़्यादा आप ब्लोटवेयर फ्री है जो कर सकते हो अपने MIUI को। तो ये चीज़ तो मुझे सही लगी, बट यहाँ पे मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि भाई इनका जो गैलरी, वेदर, कैलकुलेटर एप्लीकेशन है, ये भाई सिस्टम कोर एप्लीकेशन बन सकते हैं और यहाँ पे ऑडियो रिकॉर्डिंग वगैरह भी। लेकिन यहाँ पे ये इसके खुद के जो मी ब्राउजर है, मी स्टोर है, इन्हें इन्होंने क्या बना दिया है, कोर सिस्टम एप्लीकेशन, जबकि इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती बहुत सारे यूजर्स को। वो प्ले स्टोर यूज कर लेते हैं और थर्ड पार्टी ब्राउजर यूज कर लेते हैं जैसे क्रोम वगैरह। लेकिन यहाँ पे भाई अपना थोड़ा बहुत तो भाई रखना है ना कुछ ना कुछ, इसलिए इन दोनों को इन्होंने कोर सिस्टम ऐप में इंक्लूड कर दिया है। और जो एक्चुअली में होने चाहिए थे जैसे कि गैलरी, वेदर वगैरह, उन्हें भी इन्होंने अनइंस्टॉल करने लायक बना दिया है। ये चीज़ अच्छी है कि काफ़ी अच्छा किया, लेकिन यहाँ पे दो और एप्लीकेशन ऐड होने चाहिए थे इस लिस्ट के अंदर, जो कि यहाँ पे इसका खुद का स्टोर है और मी ब्राउजर। बट ये तो भाई चाइना वाले यूजर्स के लिए ही ये सारे इन्फॉर्मेशन है। तो देखते हैं कि ग्लोबल में आएगा तो हम किन किन एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर पाएंगे और किन किन एप्लीकेशन को हम चाह के भी अनइंस्टॉल नहीं कर पाएंगे, ठीक है, वो तो टाइम ही बताएगा। लेकिन हाँ, यही सारे इन्फॉर्मेशन थे जो कि miui 14 से रिलेटेड हमें देखने को मिले। और आप मुझे कमेंट करके बताना कि कैसा लग रहा है आपको ये miui 14 का changelog, क्या लगता है कि कुछ बड़ा चेंज देखने को मिलेगा या छोटे मोटे ही चेंजिंग देखने को मिलेंगे, आपका क्या है थिंकिंग इसके बारे में आप कमेंट करके जरूर बताना। और जब भी कोई नया लॉन्च डेट आता है फिर से Xiaomi 13 का और miui 14 का, तो मैं आपको ये जो वीडियो जरूर दे दूंगा, लेकिन उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ऑडियो थोड़ा गड़बड़ हो सकता है, कुछ वर्ड भी मैंने यहाँ पे मिस्टेक कर दिए होंगे क्योंकि भाई बोलने में काफ़ी तकलीफ हो रही है, तो इसलिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.